N T A U G C NET 2020 की सभी परीक्षाएँ संपन्न हो चुकी हैं और एनटीए ने आपत्ति दर्ज करने की आखिरी तारीख भी समाप्त कर दी है। तो ऐसे में हर एक विद्यार्थी को इंतज़ार है कि कब परीक्षा परिणाम घोषित होगा और कब फाइनल कट ऑफ जारी कर दी जाएगी। तो इन सब प्रश्नों का उत्तर जानने की हम कोशिश करेंगे और साथ ही साथ अगर हम बात करें यूजीसी नेट हिंदी विषय की परीक्षा के बारे में तो विद्यार्थियों के अलग अलग मत इसमें आ रहे हैं। कुछ एक विद्यार्थियों का कहना है कि सुबह वाली शिफ्ट ज़्यादा मुश्किल थी, जबकि कुछ एक विद्यार्थी ये कहते हैं कि शाम वाली शिफ्ट में अधिक डिफ़िकल्ट प्रश्न पूछे गए थे। तो किस तरीके के प्रश्न और किस तरीके का स्तर और कहाँ से कितने प्रश्न पूछे गए थे, इन सब प्रश्नों का उत्तर जानने की हम आज इस वीडियो में कोशिश करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुभाष और आप देख रहे हैं Hindi Sahitya warta. तो दोस्तों, यूजीसी ने जो आखिरी तारीख थी हमारी चैलेंज करने की वो ख़त्म कर दी है और अब इंतज़ार है सिर्फ फाइनल कट ऑफ का। तो आज हम देखेंगे कि पूरा का पूरा जो यूजीसी नेट हिंदी का प्रश्न पूछा गया था उसमें किस इकाई से कितने प्रश्न पूछे गए थे और किस तरीके का लेवल था और डिफ़िकल्ट था या फिर आपका मॉडरेट लेवल का पेपर पूछा गया था। ये हम पूरा विश्लेषण इस वीडियो में करेंगे दोस्तों। वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, लेकिन अगर आप वाकई में यूजीसी नेट को लेकर के चिंतित हैं तो आप इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। देखिए, सबसे पहले हम देख लेते हैं कि किस इकाई से कितने प्रश्न पूछे गए थे इस बार के नेट में। हालांकि ये वाले जो मैं आपके बीच में विश्लेषण कर रहा हूं दोस्तों, एनालिसिस कर रहा हूं, ये जो शाम को एग्ज़ाम हुआ था तेरह नवंबर को, उसके बारे में हम देखेंगे और इसके तुरंत बाद हम जो दूसरा सुबह वाली शिफ्ट का पेपर भी आपके बीच में लेके आएंगे। तो सबसे पहले देखिए इकाई छः हिंदी उपन्यास, तो यहाँ से सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछे गए थे, चौदह प्रश्न पूछे गए थे। हालांकि जितने भी ये प्रश्न थे देखिए ये सब के सब किस तरीके के प्रश्न पूछे गए थे, ये थे आपके या तो कुछ एक उपन्यासों के पात्र पूछे गए थे या फिर उनको क्रम वाइज रखना था या फिर उपन्यासों को आधार के बारे में पूछा गया था। तो इसी तरीके से प्रश्न पूछे गए थे। अगला प्रश्न है, अगला जो इकाई है देखिए पांचवी इकाई हिंदी कविता, तो यहाँ से भी तेरह प्रश्न पूछे गए थे, ठीक है। और इधर से भी इस तरीके से ही पूछे थे, या कि रचना का प्रकाशन कब हुआ है, या किसकी रचना है, या फिर रचनाओं को क्रम से लगाने के लिए कहा गया था, या फिर किसी रचना की भूमिका में क्या कहा गया है, इस तरीके से प्रश्न पूछे गए थे। ओवरऑल देखा जाए ना तो ज़्यादा डिफिकल्ट था ना बिल्कुल आसान प्रश्न पूछे गए थे, ठीक है। इकाई दो हिंदी साहित्य इतिहास, और इससे भी बारह प्रश्न पूछे गए थे। और साथ ही साथ आप देख रहे हैं मैंने ग्यारहवें नंबर पर भी अन्य लिखा है और इकाई दो लिखा है। हालांकि जो ये इसलिए लिखा गया है क्योंकि ग्यारह बारह प्रश्न इस तरीके के थे जो हमें किसी पर्टिकुलर एक इकाई में चिन्हित नहीं थे, लेकिन अगर हम ध्यान से देखेंगे तो सेकंड जो यूनिट है हमारा, यहाँ पर हम सब चीज़ों को डिस्कस करते हैं, चाहे आपका कविता हो, चाहे आपका कहानी हो, उपन्यास हो, नाटक हो, वगैरह वगैरह, ठीक है। तो यहाँ से देखिए बारह प्रश्न पूछे गए थे और साथ ही साथ जो अन्य नौ हैं उनको भी हम इसमें ही रखेंगे। तो ये कुल मिला के इक्कीस के आसपास प्रश्न इससे हैं।
फिर है देखिए तीसरे चौथे नंबर पर इकाई तीन साहित्य शास्त्र, तो यहाँ से दस प्रश्न पूछे गए थे। इकाई नौ से हिंदी निबंध था, यहाँ से भी अधिक प्रश्न पूछे थे, जैसे नौ प्रश्न यहाँ से भी पूछे थे। अगर हम इकाई एक की बात करें तो हर बार की भांति इस बार भी छः से सात प्रश्न इससे पूछे गए हैं। और इकाई आठ हिंदी नाटक है, यहाँ से भी छः प्रश्न पूछे गए थे। अगर वैचारिक पृष्ठभूमि की बात करें दोस्तों तो यहाँ से इस बार एक प्रश्न ज़्यादा बढ़ गया है, हालांकि इससे पहले एक या दो ही प्रश्न पूछे जाते थे, तो इस बार चार प्रश्न यहाँ से पूछे गए थे। अगर हम इकाई सात हिंदी कहानी की बात करें तो हिंदी कहानी में उपन्यास और नाटकों की अपेक्षा कम प्रश्न यहाँ से पूछे हैं, ठीक है, सिर्फ तीन प्रश्न यहाँ से पूछे गए थे। और आखिरी जो इकाई है हमारी गद्य विधाओं की, अन्य जो गद्य विधाएं हैं, आपका जो कथित गद्य है, वहाँ से भी सिर्फ तीन प्रश्न पूछे गए थे। तो ओवरऑल ये कहा जा सकता है कि प्रत्येक इकाई को टच करने की कोशिश की है और सब इकाइयों से हमें थोड़े थोड़े प्रश्न पूछे गए हैं और सबसे ज़्यादा जो पूछे गए हैं हिंदी कविता और उपन्यास से ही, ठीक है। तो ये था दोस्तों कि कहाँ से कितने प्रश्न पूछे गए हैं। अब हम देख लेते हैं कि किस तरीके का लेवल था और कैसा पेपर था, ये हम सॉल्व करते वक्त ही इसको देखेंगे। तो चलिए देखते हैं। पहला प्रश्न है देखिए, निम्नलिखित में से स्कंदगुप्त नाटक में देवसेना द्वारा गाए अथवा प्रस्तुत किए गीत कौन से हैं? तो देखिए इसमें भरा नैनों में मन में रूप, किसी छलिया का अमल अनूप। तो ये वाली पंक्तियां जो हैं ये देवसेना की हैं और ये प्रथम अंक जो स्कंदगुप्त नाटक का है देखिए उसका दृश्य सात है, वहां से ये ली गई हैं। और जबकि जो डी है देखिए इसमें क्या है, शून्य गगन में खोजता जैसे चंद्र निराश, राका में रमणीय यह किसका मधुकर प्रकाश। तो ये वाली पंक्तियां भी किसकी हैं, देवसेना की हैं। और ये कहती हैं वो आपका देखिए जो पांचवा अंक है उसके दृश्य दूसरे में, ठीक है। तो इसलिए इसका जो सही उत्तर होना था देखिए वो होना था आपका विकल्प नंबर एक और चौथा, मतलब ए और डी, ठीक है। तो विकल्प नंबर ए इसका क्या होना था, सही उत्तर होना था। और स्कंदगुप्त नाटक को दोस्तों हमने अपनी Hindi Sahitya warta चैनल में अच्छे से डिस्कस किया हुआ था और उसकी मैंने पीडीएफ भी प्रोवाइड करवाई थी आपको, है ना। तो अगर आपने वो वाली वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप देख सकते हैं कि हमने स्कंदगुप्त नाटक के बारे में संपूर्ण लेक्चर तैयार किया हुआ था। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा आर्य भाषाओं में शामिल नहीं है? तो जितनी भी आर्य भाषाएं हैं उसके ऊपर भी हमने कंप्लीट लेक्चर तैयार किया हुआ था। तो यहाँ से देखिए सीधा सा प्रश्न पूछा गया था कि कौन से इसमें नहीं है, तो इसका जो सही उत्तर था देखिए वो था आपका विकल्प नंबर तीन तुर्की, जबकि अन्य जो तीन भाषाएं हैं ये क्या है, आर्य भाषा में शामिल हैं। अगला प्रश्न है देखिए, नीचे दो कथन दिए गए हैं, तो दो कथन थे, इनमें से आपने सही या गलत या इनको देखना था कि कैसे हैं ये, ठीक है। दलित लेखन स्थापित संस्कृति व्यवस्था का विरोध कर सामाजिक समता का प्रस्ताव करता है, तो ये है। और दूसरा कथन है देखिए, दलित लेखन राम मनोहर लोहिया के समाजवादी वैचारिक दर्शन से प्रभावित होता है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर तीन। कथन एक तो सत्य है, लेकिन दूसरा जो कथन है वो गलत है, क्योंकि दलित जो लेखन है वो लोहिया के समाजवादी वैचारिक दर्शन से प्रभावित नहीं है। ठीक है, अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। गोदान उपन्यास का होरीराम अवध प्रांत के किस गांव का रहने वाला किसान था? तो देखिए इस तरीके का प्रश्न भी कई बार पूछा जाता है और ये भी ज़्यादा मुश्किल नहीं है। जब हम गोदान उपन्यास के बारे में दोस्तों पढ़ रहे थे अपनी उपन्यास सीरीज़ में, वहाँ पर हमने गोदान उपन्यास में अच्छे से इस चीज़ को डिस्कस किया हुआ है और पीडीएफ भी मैंने आपको मुहैया करवाई हुई थी। ठीक है, तो गोदान का जो होरी था देखिए ये था आपका बेलारी गाँव से। ठीक है, जबकि गंगौली कहाँ से का था? ये था आपका आधा गांव का, शिवपालगंज आपका राग दरबारी का है। ठीक है, तो ये चौथा जो प्रश्न है देखिए इसका जो सही उत्तर होना था विकल्प नंबर एक बेलारी। अगला प्रश्न है देखिए, तेरा मेरा मनुआ कैसे एक होई रे, मैं कहता हूँ आंख न देखी तू कहता कागद की लेखी। उपयुक्त पंक्तियों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा मंतव्य सही नहीं है? तो कबीर की ये प्रमुख रचनाएं, प्रमुख पंक्तियां हैं। देखिए वो कहते हैं कि इनमें क्या है कि तेरा और मेरा मन एक नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि मैं तो आंखों देखी चीज़ों पर ही विश्वास करता हूँ और तू कागद लेखी मतलब जो लिखी गई हैं वैसी चीज़ों पर विश्वास करता है। तो यहाँ पर बताया ये गया है कि मंतव्य सही नहीं है कौन सा, ये वो बताना है। तो इसमें जो सही उत्तर होगा देखिए बाह्य आडंबर की प्रतिष्ठा। तो यहाँ पर आडंबर की बात वो नहीं की प्रतिष्ठा की बात नहीं की है, जबकि अनुभव को महत्व दिया गया है। लोक ज्ञान की महत्ता है, मतलब जो अपने आसपास देख रहा है वो लोगों के जरिए है ना, उसको ही वो कहने की कोशिश करता है और सहजता के साथ। ठीक है, तो एक, तीन और चार सही हैं, जबकि दूसरा इसमें सही नहीं है। ठीक है, चलिए अब हम देख लेते हैं प्रश्न नंबर छः। फिर से दो कथन दिए गए हैं देखिए, स्थापना और तर्क से, और ये कहते हैं कि शास्त्रीय विधानों में लोकात्मकता का स्पष्ट झुकाव है। और दूसरा है देखिए तर्क इसका कि इसलिए अभिनय के धार्मिक स्वभाव के अनुकूल लोकधर्मी और नाट्यधर्मी भेदों का शास्त्रीय विधान हुआ है। तो देखिए दोनों चीज़ें इसमें क्या हैं, सही हैं, क्योंकि स्थापना और तर्क दो है, दोनों क्या हैं, एक दूसरे को एक तरीके से व्याख्यायित कर रही हैं, तो इसलिए ये दोनों सही हैं। ठीक है, अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या सात देखिए, रस के संबंध में क्या कहा गया है? तो रस को अलौकिक आनंद कहा गया है, तो बिल्कुल सत्य बात है ये, रस को अलौकिक आनंद लाक्षणिक अर्थ में कहा गया है, तो ये भी राइट है। जबकि शुक्ल ने भी रस के अलौकिकत्व का समर्थन किया है, ये बात नहीं है। ठीक है, तो ए और बी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा विकल्प नंबर एक। तो ये वाला प्रश्न थोड़ा सा मुश्किल हो सकता था कुछ एक विद्यार्थियों के लिए, क्योंकि रस के बारे में हम इतना ज़्यादा स्टूडेंट्स नहीं पढ़ते हैं डीप जाके। अगला प्रश्न है देखिए, निम्नलिखित अवधारणाओं का कालक्रम के अनुसार सही क्रम बताइए। तो देखिए ये अवधारणाओं के बारे में पूछा गया है कि इनका सही क्रम बताना है। तो देखिए इसमें सबसे पहले आएगा आपका यथार्थवाद, है ना, उसके बाद उत्तर संरचनावाद, फिर आएगा आपका जो विखंडनवाद है जैक देरिदा का, और लास्ट में आपका उत्तराधुनिकतावाद होगा। ठीक है, तो इस तरीके से आपने इनको क्रमानुसार रखना था। अगला है देखिए, प्रथम विश्व युद्ध की पृष्ठभूमि पर रचित कहानी कौन सी है? तो देखिए कहानी से प्रश्न पूछा गया है कि प्रथम विश्व युद्ध पर, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए यह आपका उसने कहा था। ठीक है, तो ये किसकी है? चंद्रदत्त शर्मा गुलेरी की है और लहना सिंह इसका प्रमुख पात्र है। तो प्रथम विश्व युद्ध को आधारभूमि या पृष्ठभूमि पर रचित ये कहानी है। जबकि सिक्का बदल गया है देखिए ये किस पर है? देश विभाजन पर है। और परिंदे जो है वो मध्यमवर्गीय जीवन के अकेलेपन का चित्रण करती है। अमृतसर आ गया भीष्म साहनी की जो कहानी है देखिए ये किस पर है? ये आप ये भी भारत विभाजन और सांप्रदायिकता पर लिखी गई है। ठीक है, तो इसलिए सही उत्तर विकल्प नंबर एक था। अगला प्रश्न है देखिए, ब्रज का कृष्ण संप्रदाय हिंदी साहित्य के इतिहास का काल विभाजन और नामकरण करते हुए उपयुक्त नामकरण निम्नलिखित में से किस साहित्य इतिहासकार ने सुझाया है? तो देखिए ये वाला जो नामकरण सुझाया है ये जॉर्ज ग्रियर्सन ने सुझाया है और ये इनका चौथा जो काल विभाजन का भाग है वहाँ पर है और ग्यारह भागों में इन्होंने हिंदी साहित्य इतिहास को एक तरीके से विभाजित के काल को विभाजित किया है। ठीक है, और ब्रज का कृष्ण संप्रदाय ये पंद्रह सौ से सोलह सौ ईस्वी तक मानते हैं। ठीक है, और ग्रियर्सन ने ही जो पहला आदिकाल है उसको चारण काल की संज्ञा से अभिहित किया है। क्लियर है दोस्तों। अगला जो हम देख लेते हैं प्रश्न, रूसी रूपवाद के प्रतिकूल अवधारणाएं कौन सी हैं? तो देखिए प्रतिकूल अवधारणाएं पूछी हैं ना कि अनुकूल। ठीक है, तो प्रश्न को ध्यान से देखना था, यहाँ पर ज़्यादा मुश्किल प्रश्न ये भी नहीं था। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर दो ए और बी। क्या क्या है? रसवाद और मार्क्सवाद। तो ये क्या है? रूसी रूपवाद के प्रतिकूल हैं, उलट है मतलब। ठीक है, अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, शरद जोशी द्वारा रचित निबंध संग्रह है। तो देखिए शरद जोशी का जो निबंध संग्रह है वो है जीप पर सवार इल्लियां और आपका यत्र तत्र सर्वत्र, मतलब ए और सी क्या होना था, इसका सही उत्तर होना था। ठीक है, तो अगला देखिए जो रचना है विषकन्या, तो ये किसका है? शिवानी का उपन्यास है जो 1970 में इन्होंने लिखा था। जबकि आड़ू का पेड़ है ये रमेश चंद्र शाह का है और ये उन्नीस सौ चौरासी में लिखा गया था। ठीक है, तो जीप पर सवार इलियां और यत्र तत्र सर्वत्र ये निबंध संग्रह किसके हैं? शरद जोशी के हैं। तो देखिए यहाँ भी सिंपल सा प्रश्न पूछा गया था कि निबंध निबंध किसका है। नेक्स्ट है देखिए निम्नलिखित में माखनलाल चतुर्वेदी की रचनाएं, तो ये भी सीधा प्रश्न है कि कौन सी रचनाएं हैं और कौन सी नहीं हैं। अगर हम स्वर्णधुली और विष्णुप्रिया की बात करें तो स्वर्णधुली किसकी है? ये है आपकी सुमित्रा नंदन पंत जी की, जबकि विष्णुप्रिया है मैथिली शरण गुप्त जी की। तो बचती हैं फिर आपकी दो, हिमकिरीटिनी और हिमतरंगिनी। तो ये वाली रचनाएं किसकी हैं? ये माखनलाल चतुर्वेदी जी की हैं। हिमकिरीटिनी कब लिखी गई थी? ये उन्नीस सौ तैंतालीस में, जबकि हिमतरंगिनी उन्नीस सौ उनचास में। ठीक है, और माखनलाल चतुर्वेदी आपके राष्ट्रीय काव्यधारा के कवियों में प्रमुख माने जाते हैं। नेक्स्ट है देखिए निम्नलिखित में दंत्य वर्ण हैं, तो जिन वर्णों का उच्चारण स्थान, उच्चारण कहाँ से होता है?
उच्चारण करते वक्त हमारी जीभा किसको टच करे, दांतों को टच करे, उसे क्या कहते हैं, दंत्य वर्ण कहते हैं। ठीक है, तो इसमें द और ध, सी और डी देखिए ये विकल्प सही था, विकल्प नंबर चार। तो अगर हम ड़ और अढ़ की बात करें तो इनका उच्चारण स्थान क्या है, ये आपका मूर्धा। ठीक है, तो देखिए उच्चारण स्थान के ऊपर भी हमने कंप्लीट अपना लेक्चर तैयार किया हुआ है। आप चाहें तो प्लेलिस्ट में हमारी वो वाली जो लिस्ट बनी हुई है हिंदी व्याकरण के नाम से, उसको चेक कर सकते हैं। वहाँ पर हमने अच्छे से उच्चारण स्थान की ट्रिक्स भी बताई हैं कि किस तरीके से आप इनको याद रख सकते हैं। अगला प्रश्न है देखिए, खड़ी बोली में इतना बड़ा काव्य अभी तक नहीं निकल निकला है। बड़ी भारी विशेषता इस काव्य की है कि यह सारा संस्कृति के वर्णवृत्तों में है, जिसमें अधिक परिमाण में रचना करना कठिन काम है। शुक्ल ने यह मत किस ग्रंथ के लिए प्रकट किया है? तो देखिए ये बात कही है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने प्रिय प्रवास के लिए, क्योंकि प्रिय प्रवास खड़ी बोली हिंदी का क्या है, प्रथम महाकाव्य माना जाता है और 1914 में इसकी रचना हुई है। नेक्स्ट है देखिए प्रश्न संख्या 16। तो यहाँ पर भी सिंपल सा प्रश्न पूछा गया था मिलान के लिए, रघुवीर सहाय हैं आत्महत्या के विरुद्ध। ठीक है, तो उसके बाद केदारनाथ सिंह है देखिए जमीन पक रही है। ठीक है ना, कुंवर नारायण का आत्म आत्मजयी, जबकि सर्वेश दयाल सक्सेना की काठ की घंटियां होना था, है ना। तो यहाँ भी सिंपल सा प्रश्न पूछा गया था। अगला प्रश्न है देखिए, निम्नलिखित में से कौन अज्ञेय के काव्य हैं? तो देखिए अज्ञेय के काव्य के बारे में पूछा गया था कौन कौन से उनके हैं। तो भगनदूत और चिंता ये इनके काव्य हैं, जबकि आत्मा की आंखें और आत्महत्या के विरुद्ध ये इनकी नहीं है। आत्महत्या के विरुद्ध हमने अभी पढ़ा रघुवीर सहाय की, आत्मा की आंखें किसकी है, ये आपका दिनकर का है। ठीक है, तो इस तरीके से ये प्रश्न भी आपका ज़्यादा मुश्किल नहीं था। अगला हम प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है देखिए, निम्नलिखित में से राम भक्ति शाखा के कवि हैं। तो राम भक्ति शाखा के कवि जो हैं देखिए वो हैं आपके स्वामी अग्रदास, नाभादास और हृदयराम। तो इसका जो सही उत्तर था विकल्प नंबर ए, बी और सी। अगर हम बात करें स्वामी हरिदास और कृपाराम की तो ये हैं आपके कृष्ण भक्त कवि। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए, माता पिता के संबंध विच्छेद से प्रभावित बालक के त्रस्त जीवन की कथा पर आधारित उपन्यास। तो ये वाला भी बहुत सिंपल था दोस्तों, इसको भी हमने डिस्कस किया हुआ है उपन्यास उपन्यास सीरीज के अंतर्गत जब हम उपन्यासों को पढ़ रहे थे। तो आपका बंटी इसका सही उत्तर था, क्योंकि उसके माता पिता जो शगुन और अजय है देखिए दोनों तलाक चाहते हैं एक दूसरे से, और उसके चलते जो उनका बेटा बंटी है वो अंदर ही अंदर एक तरीके से घुटता रहता है, चिड़चिड़ापन उसमें आ जाता है और वो बहुत परेशान होता है। तो आपका बंटी इसका क्या था, सही उत्तर था, और यहाँ से प्रश्न हर बार ही पूछा जाता है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, नारी का आकर्षण पुरुष को पुरुष बनाता है तो उसका अपकर्षण उसे गौतम बुद्ध बना देता है। संवाद नाटक अंश किस नाटक का है? तो देखिए ये वाला प्रश्न रिपीटेड था, दिसंबर 2018 में इसको पूछा गया था और इस बार इसको फिर से पूछा गया था, है ना। और ये भी बहुत मुश्किल नहीं होना चाहिए था, क्योंकि इसका जो सही उत्तर था देखिए लहरों के राजहंस, मोहन राकेश का नाटक है ये, और सावित्री का ये प्रमुख कथन है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। देखिए किस आचार्य ने रसों की संख्या आठ मानी है? तो दोस्तों इसमें जो अभिनव गुप्त और रुद्रट हैं इन्होंने तो नौ मानी है, लेकिन धनंजय और दंडी में बहुत सारे विद्यार्थियों ने क्लेम करने की कोशिश भी की थी कि हो सकता है इसका धनंजय हो, लेकिन कंप्लीट इसका जो सही उत्तर मेरे अनुसार होना चाहिए था दोस्तों वो दंडी है। अगर आपको लगता है कि धनंजय के ने भी इतने ही माने तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अगला जो प्रश्न है देखिए, निम्नलिखित काव्यकृतियों में कौन सी रचनाएं सन 1936 में प्रकाशित हुई थीं? तो देखिए कामायनी और राम की शक्ति पूजा ही इसमें ऐसी हैं जो 1936 में प्रकाशित हुई थी। हालांकि कामायनी की रचना कुछ एक पुस्तकों में आपको क्या मिल जाएगी, 1935 में मिल जाएगी। ठीक है, अगर हम बात करें गुंजन की तो ये 1932 में प्रकाशित हुई है, जबकि पल्लव है देखिए ये 1928 में। ठीक है, तो सही उत्तर होगा आपका ए और सी, कामायनी और राम की शक्ति पूजा, विकल्प नंबर दो। अगला जो प्रश्न है देखिए, हरिशंकर परसाई द्वारा रचित निबंध संग्रह हैं। तो हरिशंकर परसाई के निबंधों के बारे में बहुत बार पूछा जाता है और ये किस तरीके के रचनाकार हैं देखिए, व्यंग्या व्यंग्यकार हैं ये हरिशंकर परसाई। तो इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं देखिए, तुलसीदास चंदन घिसे और अपनी अपनी बीमारी, ये निबंध संग्रह इनके हैं। तो ए और बी इसका क्या था, सही उत्तर था। ठीक है, तो जो अगले जो हैं देखिए बबूल और कैक्टस, ये रामदरश मिश्र का है। ठीक है, तो उसके बाद हम नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। देखिए झूठा सच उपन्यास के पात्र कौन हैं? तो देखिए झूठा सच के पात्र जो हैं तारा, जयदेव, सोमराज और रावत। तो झूठा सच उपन्यास किसका है? यह है आपका देखिए अमृतलाल सॉरी यशपाल का। ठीक है, तो इसके बारे में भी हमने डिस्कस किया हुआ है विस्तार से, और इसके जो पात्र हैं, इसकी कथा वस्तु है, सब चीज़ों के बारे में हमने अच्छे से डिस्कस किया हुआ था। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर था देखिए वो था आपका विकल्प नंबर एक, ए और सी। ठीक है, अगला हम प्रश्न देख लेते हैं। देखिए मार्क्सवादी समीक्षकों के निम्नलिखित रचनाओं को प्रकाशन वर्ष की दृष्टि से सही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो देखिए मार्क्सवादी जितने भी समीक्षक हैं उनको क्रम से हमने लगाना था। देखिए सबसे पहले इसमें आएगा रांगे राघव, प्रगतिशील साहित्य के मानदंड, तो ये लिखा था इन्होंने 1954 में। उसके बाद देखिए गजानन माधव मुक्तिबोध, कामायनी एक पुनर्विचार 1961 में आएगा। फिर शिव कुमार मिश्र का मार्क्सवादी साहित्य चिंतन इतिहास तथा सिद्धांत, तो ये लिखा इन्होंने 1973 में। और आखिर में आएंगे रामविलास शर्मा, भारतेंदु युग और हिंदी भाषा का विकास परंपरा, ये 1985 में है। ठीक है, तो इस तरीके से आपने इनका सही क्रम रखना था। अगला जो प्रश्न है देखिए, ये कहते हैं कि संविधान के अनुच्छेद 343 में संघ की राजभाषा के बारे में निम्नलिखित में से कौन से कथन कौन से प्रावधान किए गए हैं। तो राजभाषा हिंदी के सॉरी हिंदी के अंतर्गत और आपका जो हिंदी की संवैधानिक स्थिति है इसके ऊपर भी हमने एक कंप्लीट लेक्चर तैयार किया है दोस्तों। तो Hindi Sahitya warta चैनल से बहुत सारे प्रश्न जो हमने डिस्कस किए हुए थे उनको ही पूछा गया था। तो देखिए, संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी, तो ये तीन सौ तैंतालीस में है, जबकि शासकीय प्रयोजनों के लिए भारतीय अंकों का अंतर्राष्ट्रीय रूप मान्य होगा, ये बात भी तीन सौ तैंतालीसवें अनुच्छेद में कही गई है, है ना। सी है देखिए, राजभाषा के बारे में राष्ट्रपति एक आयोग का गठन करेगा, तो ये गलत है, ये तीन सौ चौवालीस के अंतर्गत आता है। और उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय की जो भाषा कार्रवाई है वो अंग्रेजी भाषा में होगी, ये बात भी किसमें है, तीन सौ अड़तालीसवें अनुच्छेद में है। तो इसलिए ए और बी इसमें क्या होना था, सही उत्तर होना था, विकल्प नंबर दो। अगला प्रश्न है देखिए, फिर से रचनाओं को सुमिलित करने को कहा गया कि किसकी कौन सी रचना है। तो देखिए चिंतामणि त्रिपाठी, तो इसका जो सही उत्तर है काव्य प्रकाश, ठीक है। भूषण, छत्रसाल दशक, देव का रस विलास और लाल कवि की छत्र प्रकाश कृति हैं। तो कृतियों के बारे में देखिए याद करना था, इसमें कोई भी आपको और चीज़ जानने की जरूरत नहीं थी, सिंपली आपको याद ही रखना था। तो कंसेप्चुअल और आपका जो फैक्चुअल क्वेश्चन दोनों तरीके के पूछे गए हैं, मतलब दोनों ही आपको बराबर रेशो एक तरीके से रखा गया है अभी तक, ठीक है। अगला है देखिए मुक्तिबोध की आत्मकथा कृति, तो यहाँ पर भी रचना ही पूछी गई कि इसको किसने लिखा है, तो इसका जो सही उत्तर था वो था विष्णुचंद्र शर्मा। हरिकृष्ण प्रेमी के नाटकों के मुख्य स्वर, तो यहाँ पर थोड़ी सी जरूरत थी पढ़ने को डीप जाने की, है ना, कि हरिकृष्ण जो प्रेमी है इनके नाटकों का स्वर क्या है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होना था वो था आपका विकल्प नंबर दो, बी और सी। इसमें क्या था, राष्ट्रीय चेतना युक्त ऐतिहासिकता और सांप्रदायिक सौहार्द की मूल्य चेतना, तो ये बात हरिकृष्ण प्रेमी के नाटकों में पाई जाती है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, नीचे दो कथन दिए गए हैं, स्थापना और तर्क, ठीक है। प्रेम निज भाव, निजी भाव है, साहित्य में उसका चित्रण असामाजिक होता है। तो देखिए प्रेम के बारे में बात की गई है, और दूसरा कहता है तर्क इसमें, क्योंकि प्रेम का चित्रण मांसल ही होता है जिसके कारण उसमें अश्लीलता आ जाती है। तो ये दोनों पंक्तियां क्या हैं, गलत हैं देखिए, ठीक है। प्रेम निजी भाव है, साहित्य में उसका चित्रण असामाजिक है, तो ये नहीं होता, क्योंकि प्रेम का चित्रण मांसल और इसमें अश्लीलता आ जाती है, ऐसा भी नहीं है, इसलिए दोनों कथन क्या थे, ये गलत थे। अगला है देखिए, मार्क्सवादी दर्शन के किस पक्ष में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की असहमति थी, तो वो थी आपकी देखिए क्रांति में हिंसा का प्रयोग करने पर वो असहमत थे। आपका जो वैचारिक पृष्ठभूमि वाला जो पोर्शन इकाई है देखिए वहां से प्रश्न पूछा गया था। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, क्या भूलूं क्या याद करूं, हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथा श्रृंखला का कौन सा भाग है। तो देखिए हरिवंश राय बच्चन की जो आत्मकथा है चार भागों में विभक्त है, ये हम सब जानते हैं। इनकी जो चौथा है देखिए, जो चौथी इनकी आत्मकथा का भाग है वो है आपका दश द्वार से सोपान तक, ये इन्होंने लिखा था 1985 में, और बसेरे से दूर जो तीसरा है देखिए ये 1938 में, और दूसरा था इनका नीड़ का निर्माण फिर ये 1970, जबकि पहला था क्या भूलूं क्या याद करूं, ये लिखा था उन्नीस सौ उनहत्तर में। ठीक है, तो चौथा इसका क्या होना था सही उत्तर, सॉरी विकल्प नंबर चार इसका सही उत्तर होना था। ठीक है, अगला प्रश्न है देखिए, दब सहाव पयास द्रव्य स्वभाव प्रकाश को गाथा या साहित्य की प्रकृति में प्राकृत में निम्नलिखित में से किसने रूपांतरित किया है? तो देखिए रूपांतरित पूछा गया था, तो बहुत सारे विद्यार्थी कह रहे थे कि देवसेन है, लेकिन रूपांतरण पूछा है तो ये होगा आपका माइल धवल ने। पहले ये आपका पुरानी हिंदी या अपभ्रंश में था और बाद में इसको प्राकृत में लिखा गया था रूपांतरित करके। ठीक है, अगला जो प्रश्न है देखिए, कौन सा नाटक उदयशंकर भट्ट का नहीं है? तो यह है नारद की वीणा, ये किसका है? लक्ष्मी नारायण मिश्र का है। अगला प्रश्न है देखिए, कथन फिर से दिए गए हैं, समर्पण सगुण भक्ति का मूल है, तो सही बात है। भक्ति आंदोलन एकमात्र अद्वैतवाद से प्रभावित रहा, तो ये कथन क्या है? गलत है। तो ए सही और बी गलत होगा, सिर्फ अद्वैतवाद से ही प्रभावित नहीं रहा भक्ति आंदोलन, उसमें बहुत सारी चीज़ें और भी थीं, और ये सब बातें हम डिस्कस भक्ति काल के अंतर्गत की हुई हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है देखिए, प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित उपन्यासों का सही अनुक्रम बताइए। तो इसमें से सही जो अनुक्रम था देखिए, सबसे पहले सुहाग के नूपुर आना था 1960 में, उसके बाद मानस का हंस 1972, जबकि खंजन नैन 1981 और पीढ़ियां 1990। तो ये इसका सही क्रम इस तरीके से आना था, बहुत मुश्किल नहीं था अमृतलाल नागर के उपन्यासों को क्रम से रखना, और नागर से ही पहली शिफ्ट वालों को भी प्रश्न पूछा गया था। अगला प्रश्न है देखिए, पात्रों को उनसे संबद्ध कहानियों के साथ हमने सुमेलित करना था। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा प्रश्न संख्या सैंतीस का, वो विकल्प नंबर चार है। देखिए ए के साथ तीन होगा और आपका बी के साथ देखिए कौन सा इसमें भाग आएगा, विकल्प नंबर ए के साथ तीन जबकि बी के साथ चार आएगा। ठीक है, नवल किशोर आपका किसका था? दुलाई वाली जो कहानी है उसका प्रमुख पात्र है। अगला देख लेते हैं हम प्रश्न, रामविलास शर्मा की पुस्तकें कौन सी हैं? तो देखिए रामविलास शर्मा की जो पुस्तकें हैं प्रेमचंद और उनका युग और परंपरा का मूल्यांकन। अगर हम बात करें आलोचना के मान की तो ये शिवदान सिंह चौहान का है, जबकि नई कविता किसकी कृति है देखिए ये है आपका नंद दुलारे वाजपेयी की, जो 1973 में इसको लिखा था। क्लियर है। अगला है देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द रूढ़ है यौगिक नहीं है? तो देखिए यौगिक है, यौगिक नहीं है, रूढ़ है। तो इसका जो सही उत्तर होना था देखिए पीला। तो शब्दों के बारे में भी हमने अच्छे से पूरा का पूरा लेक्चर तैयार किए हुए हैं कि कौन से शब्द यौगिक होते हैं, कौन से रूढ़ होते हैं, है ना। तो आप चाहें तो वो भी प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं। अगला प्रश्न है देखिए, स्त्री विमर्श की मूल स्थापना नहीं है, सतीत्व ही स्त्रीत्व है। तो ये बात ही इसमें सही थी कि ये क्या है, नहीं है, है ना। बाकी तीन चीज़ें इसमें हैं। अगला प्रश्न है देखिए, एक को दूसरी सूची से सुमेलित करना था। यहाँ पर भी रम्य कल्पना, तो कल्पना ये कॉलरिज का है, जबकि मूल्य सिद्धांत आई रिचर्ड्स, परंपरा की अवधारणा इलियट, उत्तराधुनिकतावाद देखिए ये रोला बर्थ होगा। ठीक है, तो तीन इसका क्या था, सही उत्तर था। बहुत सिंपल था ये प्रश्न भी जो आपका काव्यशास्त्र से इसको पूछा गया था। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए, जगदीश चंद्र द्वारा रचित उपन्यास हैं। तो एक बार फिर से वैसा ही प्रश्न पूछा गया है कि जगदीश चंद्र के उपन्यासों के बारे में देखना था कि कौन है कौन नहीं है। तो धरती धन न अपना उनका उपन्यास है, जबकि जो मुट्ठी भर कांकर है देखिए ये वाला उपन्यास भी किसका है, ये भी जगदीश चंद्र का ही है। बहुत सारे विद्यार्थी जगदीश चंद्र माथुर कर देते हैं इनकी जगह, ये जगदीश चंद्र हैं ना कि माथुर हैं। ठीक है, तो जो यथा प्रस्तावित है देखिए ये किसका है, ये आपका गिरिराज किशोर का है, जबकि किस्सा गुलाम रमेश चंद्र शाह के उपन्यास हैं। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, रमेश चंद्र रामचंद्र शुक्ल के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा पंचविड़ाल में शामिल नहीं है। हिंदी साहित्य का इतिहास पुस्तक से प्रश्न है देखिए, तो इसमें था आपका अहंकार। ठीक है, तो अहंकार को उन्होंने अपने उसमें जगह नहीं दी थी पंचविड़ाल में आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार। तो कातरवर पंचविड़ाल ये लुईपा की पंक्तियां हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है देखिए, नामवर सिंह द्वारा रचित पुस्तकें हैं। तो नामवर की जो रचित पुस्तकें हैं देखिए वो है आपका कहानी, नई कहानी और चौथा है और इतिहास और आलोचना। ठीक है, तो ये किसकी हैं, नामवर सिंह की पुस्तकें हैं। अगला प्रश्न है देखिए, कौन सा शब्द फारसी का है। तो यहाँ से प्रश्न दोस्तों हर बार ही अब पूछा जाने लगा है कि अरबी, फारसी या फिर अन्य जो भाषाएं हैं उनके शब्दों को एक आधे प्रश्न इससे हर बार पूछा जाता है। तो इसका जो सही उत्तर था देखिए दाग। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, इतिहास के गड़े मुर्दे उखाड़ने का काम इस युग के साहित्य में वांछनीय नहीं है। अपने किस नाटक की भूमिका में मिश्र ने जयशंकर प्रसाद के ऐतिहासिक सांस्कृतिक नाटकों की प्रतिक्रिया में यह बात कही है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होना था वो होना था आपका विकल्प नंबर एक, संन्यासी। ठीक है ना, तो इस प्रश्न को भी आपको गहराई से पढ़ने की ज़रूरत थी, क्योंकि हम क्या करते हैं कि सिर्फ उपन्यास पढ़ते हैं, उसके जो प्रश्न बनते हैं उनको ही पढ़ते थे। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर थोड़ा सा डीप पढ़ने की ज़रूरत थी इस प्रश्न के लिए। अगला प्रश्न है देखिए, गिरिराज किशोर द्वारा रचित उपन्यास हैं। तो गिरिराज किशोर के जो उपन्यास हैं देखिए वो हैं लोक उन्नीस सौ छियासठ में लिखा इन्होंने, और जुगलबंदी उन्नीस सौ ये लिखा था तिहत्तर में। ठीक है, फिर आता है आपका देखिए ओस की बूंद और झरोखे। तो ये क्या है, ये गिरिराज किशोर के उपन्यास नहीं है। ओस की बूंद जो है देखिए राही मासूम रजा का है, ये उन्नीस सौ सत्तर में लिखा है, जबकि झरोखा आपको पता है कि किसका है, ये है आपका भीष्म साहनी का 1967 में। क्लियर है। नेक्स्ट है देखिए आस्था और सौंदर्य, तो ये किसकी है? रामविलास शर्मा की रचना है। जबकि अनुसंधान और आलोचना ये नगेंद्र की है। आचरण की सभ्यता अध्यापक पूर्ण सिंह, वाद विवाद संवाद ये नामवर सिंह। तो देखिए बहुत सारे प्रश्न निबंधों से पूछे गए हैं और सीधा यही पूछा गया है कि किसका है और किसका नहीं है। इस तरीके से ही प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो ज़्यादा मुश्किल इन प्रश्नों में नहीं होनी चाहिए थी अगर सही तरीके से रचनाओं को पढ़ा होता। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए लक्ष्मीदासीन किस उपन्यास की पात्र है? तो ये है आपका मैलांचल। तो मैलांचल के बारे में भी हमने पूरा डिस्कस किया हुआ था, कौन उसके पात्र हैं, क्या कथा वस्तु है, है ना, कहाँ की वो कथा है, ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस की हुई थी और सही उत्तर विकल्प नंबर एक था। देखिए अगला प्रश्न है देखिए दिनकर काव्य की विशेषताएं, तो जाति व्यवस्था का विरोध और साथ ही साथ युद्ध का तात्विक चिंतन और शोषण का विरोध। तो ये दो चीज़ें क्या है दिनकर के काव्य की प्रमुख विशेषताएं हैं। तो 50 का होना चाहिए था देखिए विकल्प नंबर दो। क्लियर है। नेक्स्ट है देखिए निम्नलिखित में से कौन सी कृति मुक्तिबोध की नहीं है? तो इसमें से देखिए शुद्ध कविता की खोज ये उनकी नहीं है। ये किसकी थी? ये थी दिनकर की आलोचनात्मक कृति। क्लियर है ना। तो यहाँ भी देखिए बहुत सिंपल था कि जो मुक्तिबोध की नहीं है वो बतानी है, जो है उसको रहने देना था। नेक्स्ट देखिए कौन सी बातें केशवदास के बारे में शुक्ल ने कही हैं? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने केशव के बारे में जो चीज़ें कही हैं देखिए कभी हृदय नहीं मिला था, ये सही बात है, और उनमें सहृदयता और भावुकता भी न थी जो कवि में होनी चाहिए। तो ये वाली पंक्तियां हमने, मैंने आचार्य रामचंद्र शुक्ल के जो प्रमुख कथन है देखिए उसमें आपको विस्तार से करवाई थी। हालांकि हमने दो ही लेक्चर किए थे, फिर भी हमने जो केशव हैं उनके बारे में शुक्ल के कथनों को जरूर पढ़ा था और मैंने आपकी पीडीएफ, आपको जो पीडीएफ है वो भी मुहैया करवाई हुई थी इसकी भी। उसके बाद देखिए वे संस्कृत साहित्य से सामग्री लेकर अपने पांडित्य और रचना कौशल की धाक जमाना चाहते थे। तो ये वाली बात भी क्या है, सत्य है। तो इसका जो सही उत्तर था देखिए विकल्प नंबर एक। ठीक है, 52 का देखिए पहला ही विकल्प सही था, ए बी और सी, जबकि आखिरी इसमें नहीं था। अगला प्रश्न है देखिए मैलांचल उपन्यास के पात्र नहीं है। तो देखिए पहला पूछा कि किसकी पात्र हैं, लक्ष्मीदासीन, तो वो मैलांचल की थी। यहाँ पर अब ये पूछा है कि इनमें से कौन पात्र नहीं है। तो ये थे देखिए आपका विकल्प नंबर दो, श्रीधर और सरस्वती। बाकी जो अन्य पात्र हैं वो सब के सब मैलांचल के हैं। नेक्स्ट आता है देखिए प्रश्न संख्या चौवन, शक्ति कवित्व बीज रूप संस्कार विशेष, अर्थात कवित्व निर्माण के बीज रूप विशेष संस्कार को शक्ति कहते हैं। तो जो आपका साहित्य शास्त्र है वहां से इसको पूछा गया है। देखिए प्रतिभा के विषय में उदाहरण किस आचार्य का है, तो ये है देखिए आपका जो विकल्प नंबर तीन है देखिए आचार्य मम्मट का। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित निबंध संग्रहों का सही क्रम आपने बताना था। तो देखिए त्रिशंकु ये कब लिखा गया था, 1945 में, जबकि रेती के फूल सबसे उसके बाद आएगा, ये लिखा था उन्नीस सौ चौवन में। ठीक है, शिरीष की याद आई उन्नीस जबकि आपका आदि अंत और आरंभ ये कब लिखा गया था? ये था देखिए 2001 में। तो ये इसके सही क्रम होने थे। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किस उपन्यास में बाल, वयसंधि और किशोर मन के मनोवैज्ञानिक अंकन का प्रयास किया गया है? तो ये शेखर एक जीवनी में किया गया है। विकल्प नंबर एक इसका क्या था? सही था। शेखर एक जीवनी उपन्यास को भी हमने अच्छे से पढ़ा था। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमने Hindi Sahitya warta चैनल में एग्जाम से पहले कंप्लीट कर ली थी। अगर आप चाहते हैं दोस्तों कि आपने अपनी तैयारियां जारी रखनी है 2021 के लिए, तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। नेक्स्ट है देखिए, निम्नलिखित में से किस उपन्यास में लाला मदन मोहन के दीवान खाने का वर्णन किया गया है? तो लाला मदन मोहन के बारे में हर बार परीक्षा में प्रश्न पूछा जाता है, है ना। तो ये था आपका परीक्षा गुरु। अगला प्रश्न है देखिए, अभिजातीय वर्गीय की कठोर अनुशासनबद्धता के जुल्म और विद्रोह तथा मशीनी जिंदगी से मुक्ति का चित्रण निम्नलिखित में से किस नाटक का विषय वस्तु है? तो ये था आपका देखिए अंजो दीदी, जो हमारे पाठ्यक्रम में शामिल भी है। नेक्स्ट है देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो सही कथन पूछा है देखिए, रिचर्ड्स की प्रसिद्ध कृति का नाम the principle of literary criticism है, सही है। प्रैक्टिकल क्रिटिसिज्म नहीं, तो ये कथन गलत है क्योंकि प्रैक्टिकल क्रिटिसिज्म भी इनकी ही रचना है। रिचर्ड्स का आलोचनात्मक लेख कार्य उन्नीसवीं सदी के अंत तक समाप्त हो गया था, नहीं, क्योंकि उन्नीसवीं सदी के अंत में तो उनका वर्थ हुआ था, ठीक है, जिसे संप्रेषण कहते हैं और भारतीय काव्यशास्त्र के स्थानीकरण का ही एक रूप है। तो ये बात क्या है? सत्य है। तो विकल्प नंबर तीन इसका क्या होना चाहिए था? सही होना चाहिए था, जबकि चौथा भी क्या है? गलत है। क्लियर है ना। अगला है देखिए, निम्नलिखित भाषाओं का विकास उनके क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो सबसे पहले देखिए प्राचीन संस्कृत आएगा, है ना। तो प्राचीन संस्कृत 1500 से 1000 ईस्वी पूर्व, उसके बाद आएगा आपका फिर लौकिक संस्कृत 1000 से 500 ईस्वी पूर्व। तो जो प्राचीन भाषाएं हैं देखिए भारतीय भाषाएं, उसके ऊपर भी हमने सबसे पहला ही लेक्चर अपना तैयार किया हुआ था। तो ये प्रश्न वहाँ से पूछा गया था और यह हर बार ही पूछा जाता है। पहले प्राकृत, पाली प्राकृत अपभ्रंश इस तरीके से इसको पूछ पूछते थे। इस बार थोड़ा सा इन्होंने अलग करके देखिए प्राचीन संस्कृत नाम दिया है उसको, जो पुरानी संस्कृत है मतलब ऐसे पूछा है। फिर उसके बाद आना था आपका शौरसैनी, शौरसैनी के बाद फिर पश्चिमी हिंदी। नेक्स्ट है देखिए, हमारे समाज में मानवीय गुणों की पहचान बढ़ने वाली है, कुल और जाति का अहंकार विदा हो रहा है। आगे मनुष्य केवल उसी पद का अधिकारी होगा जो उसके अपने सामर्थ्य से सूचित होता है, उस पद का नहीं जो उसके माता पिता का वंश की देन है। तो उपरोक्त कथन किस रचना की भूमिका से उद्धृत है? तो ये है देखिए आपका विकल्प नंबर तीन, रश्मिरथी। ठीक है, तो ये इसका क्या होना था? सही उत्तर होना था। रश्मिरथी किसकी रचना है? ये दिनकर की रचना है। नेक्स्ट है देखिए, सात आठ वर्षों की संचित ज्ञान राशि सामने लाई गई थी, ऐसी निर्दिष्ट सारणियों की उद्भावना नहीं हुई थी। और ये देख कहते हैं कि लेखन के संबंध में, साहित्य इतिहास के संबंध में बातें किस आलोचक ने कही हैं? तो इसका जो सही उत्तर होना था देखिए, ये होना था आपका आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी, है ना। तो शुक्ल जी ने ये बात कही हुई है। अगला प्रश्न है देखिए, भारतेंदु की निम्नलिखित मौलिक नाट्य रचनाओं में कौन से प्रहसन हैं? वैदिकी हिंसा, हिंसा न भवती, तो सही बात है, ये प्रहसन है। नील देवी देखिए ये आपका क्या है?
गीति रूपक है, जबकि अंधेर नगरी ये भी प्रहसन है और भारत दुर्दशा ये नाट्य रासक है। तो ए और डी इसका क्या था, सॉरी ए और सी इसका क्या था, सही उत्तर होना था विकल्प नंबर चार देखिए सिक्सटी थ्री का, है ना। तो अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, राग दरबारी उपन्यास के पात्र हैं। तो देखिए राग दरबारी के उपन्यास के पात्रों के बारे में पूछा गया फिर से। राग दरबारी उपन्यास भी हमने डिस्कस किया हुआ था पेपर से पहले, और मास्टर मोतीराम और बाबू रामाधीन इसके प्रमुख पात्र हैं। नेक्स्ट है देखिए, बिंबवाद का संबंध निम्नलिखित में से किस आचार्य से है? जॉर्ज लुकाच। तो जॉर्ज लुकाच का संबंध था मार्क्सवाद से। एजरा पाउंड बिंबवादी हैं, जबकि डेनियल बेल ये आपके उत्तरा आधुनिकतावादी, जबकि जॉक देरिदा जो हैं देखिए ये किसके हैं, ये आपके ये हैं विखंडनवादी, ठीक है ना। तो अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, हमारे समाज के पुरुष विवेकहीन जीवन का चित्र दिखाना हो तो विवाह के समय गुलाब से खिली हुई स्वस्थ बालिका को पांच वर्ष के बाद देख लीजिए, है ना। उपयुक्त कथन किस लेखिका का है? तो ये वाला कथन है देखिए महादेवी वर्मा का, ठीक है। प्रश्न संख्या 66 है देखिए, इसका चार होगा। नेक्स्ट है देखिए, आध्यात्मिक रंग के चश्मे आजकल बहुत सस्ते हो गए हैं। तो ये वाला प्रश्न भी रिपीटेड है और ये हर बार ही पूछा जाता है। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है किसके संबंध में? विद्यापति के। अगला प्रश्न है देखिए, दलित आत्मकथाओं को क्रम से रखना था आपको, ठीक है। सबसे पहले इसमें अपने अपने पिंजरे मोहन जो मोहनदास ने मिश्राए हैं उन्नीस सौ पंचानवे में लिखा गया था। जूठन उन्नीस सौ संतानवे ओम प्रकाश वाल्मीकि का, शिकंजे का दर्द सुशीला टाकभौरे 2011 में, जबकि मुर्दैया यह है तुलसीराम की 2010 में। तो सबसे पहले अपने अपने पिंजरे आएगा, फिर जूठन, फिर मुर्दैया और आखिर में शिकंजे का दर्द। ये इसका सही क्रम था। ज़्यादा मुश्किल प्रश्न ये भी नहीं था क्योंकि दलित आत्मकथाओं को हर बार ही अब परीक्षा में पूछा जाने लगा है। अगला प्रश्न है देखिए, निम्नलिखित निबंधों संग्रहों का प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही क्रम। तो अब देखिए निबंध जो संग्रह हैं उनका प्रकाशन क्रम सही तरीके से लगाना था। प्रश्न संख्या 69 है देखिए, है ना। तो इसका जो सही उत्तर है देखिए विकल्प नंबर चार होगा। सबसे पहले आएगा आपका इसमें प्रगतिशील साहित्य की समस्याएं उन्नीस सौ चौवन, ठेले पर हिमालय धर्मवीर भारती का उन्नीस सौ अट्ठावन, उसके बाद आएगा आपके पास गंधमादन उन्नीस सौ बहत्तर में, जबकि कला का जोखिम ये आएगा उन्नीस सौ इक्यासी में, ठीक है। तो ये इसका सही क्रम है। नेक्स्ट है देखिए प्रश्न संख्या सत्तर। तो यहाँ पर भी आपको कुछ नहीं करना था, सिंपली पात्रों को मिलाना था, है ना। तो यहाँ पर देखिए जो आपका मुराद अली था, बी के साथ यहाँ पर एक होगा, तो विकल्प नंबर एक ही इसका क्या है, सही होगा। महंत राम ये किसका है देखिए, ये आपका मैलांचल से था, जबकि मुराद अली तमस से था। और जो कंचन है देखिए ये किससे थी आपके, जो कंचन है देखिए ये था आपका झूठा सच से, और कैलाशनाथ किससे है, ये है मानस का हंस से। ठीक है, तो विकल्प नंबर एक इसका क्या था, बिल्कुल सही उत्तर था। अगला प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या इकहत्तर, नया लेखक उनसे डरता है, पुराना घबराता है, पंडित सिर हिलाता है, कथन किस लेखक ने किसके बारे में कहा है? तो इसका जो सही उत्तर था देखिए आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने शुक्ल के बारे में ये कहा हुआ था, है ना। तभी तो कहा था कि जब भी मैं लिखता हूँ कुछ तो मुझे आचार्य रामचंद्र शुक्ल की मूछें याद आती हैं, केदारनाथ सिंह ने, है ना। नेक्स्ट है देखिए, अपने मनोवैज्ञानिक मनोविकार संबंधी निबंध करुणा में रामचंद्र शुक्ल ने निर्धारित किया है कि, तो बहुत सारे कथन दिए हैं, फिर लास्ट में लिखा है देखिए मंतव्य कौन सा शुक्ल का नहीं है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर था वो था आपका विकल्प नंबर तीन, करुणा का प्रसार सामाजिक जीवन की स्थिति और पुष्टि के लिए आवश्यक नहीं है। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल क्या कहते हैं देखिए अपने प्रमुख निबंधों में, यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना जरूर रहती है, तो यहाँ पर भी थोड़ा सा डीप पढ़ने की जरूरत थी। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए प्रश्न संख्या तिहत्तर, निम्नलिखित कवियों को उनके जन्म वर्ष के आधार पर व्यवस्थित कीजिए। तो देखिए सबसे पहले बिहारी पंद्रह सौ पचानवे में, और उसके बाद आने थे आपके विकल्प नंबर ए देखिए मतीराम सोलह सौ सत्रह, जसवंत सिंह सोलह सौ छब्बीस और जबकि देव सोलह सौ तिहत्तर। तो विकल्प नंबर चार इसका क्या था, सही उत्तर था। और यहाँ से प्रश्न हर बार पूछा जाता है दोस्तों, है ना, तो इसलिए हम इसको पढ़े बिना नहीं आ सकते थे, बहुत मुश्किल ये नहीं होना चाहिए था ये वाला प्रश्न भी। अगला प्रश्न है देखिए, आदिवासी विमर्श की मूल स्थापना नहीं है, तो ये था सत्ता के प्रति मोह, बाकी तो सारी चीजें इसमें थी। ठीक है, अगला है देखिए सूची को फिर से सुमेलित करना था, जो पत्र पत्रिकाएं हैं वहां से प्रश्न इस बार पूछा गया था। हालांकि कुछ एक परीक्षाओं में जो पीछे की हुई हैं वहां पर इस तरीके से पत्र पत्रिका से प्रश्न नहीं पूछा गया था, लेकिन इस बार पत्र पत्रिका से प्रश्न रखा गया था दोनों ही शिफ्टों में। ठीक है, तो आनंद कादम्बिनी किसका है देखिए, ये है आपका जो बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन की। ठीक है, तो ए के साथ देखिए जहां पर तीन है और बी के साथ क्या होगा, चार होगा, समालोचक चंद्रधर शर्मा गुलेरी। और जबकि जो भारतेंदु है देखिए इसका क्या होना था, इसका था आपका विकल्प नंबर दो राधाचरण गोस्वामी और सार सुधानिधि सदानंद मिश्र। ठीक है, अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, कौन से जयशंकर प्रसाद की कविताएं हैं। तो देखिए इसका जो सही उत्तर था सेवेंटी सिक्स का देखिए वो था आपका विकल्प नंबर दो बी और सी, मधुप गुन गुनगुना कर कह जाता कौन कहानी यह अपनी। तो ये मैट्रिक में लगा हुआ है जो दसवीं के छात्र हैं उनको। ठीक है, और साथ ही साथ देखिए जो आपका विकल्प नंबर सी है, मेरी आंखों की पुतली मैं तू बनकर प्राण समा जा रहे, तो ये कविता भी किसकी है, ये जयशंकर प्रसाद की हैं। तो विकल्प नंबर बी इसका क्या होना था, सही उत्तर था। नेक्स्ट देखिए, मानव प्रवृत्तियों अथवा मनोविकारों को पात्र के रूप में उपस्थित कर नाटकीय द्वंद्व की सृष्टि करने वाला जयशंकर प्रसाद का नाटक कौन सा है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर था वो था आपका विकल्प नंबर दो कामना। तो कामना में ये चीज़ इन्होंने की है, बताई है। अगर हम विशाख की बात करें तो देखिए विशाख में जो कलहन की राजतरंगिणी के आरंभिक अंश के आधार पर निर्मित हुआ है, इनका जो विशाख का कथानक है। फिर अगर बात करें सज्जन की, तो सज्जन का कथानक जो है वो महाभारत से लिया गया है, है ना। और लास्ट का जो आखिरी है देखिए प्रायश्चित, तो प्रायश्चित में जयचंद के मूर्खतापूर्ण कुचक्र के कारण पृथ्वीराज के अंत को दिखाया गया है। ठीक है, तो इसलिए इसका जो सही उत्तर था देखिए वो था आपका विकल्प नंबर दो, कामना। अगला प्रश्न है देखिए, फिर से एक बार पात्रों के बारे में पूछा गया है कि उन कहानियों से मिलाना है उनको। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर सेवेंटी एट का देखिए एक। ठीक है, तो आप इसको मिलान कर लीजिएगा, है ना, और बहुत मुश्किल नहीं है ये भी, क्योंकि हमने गैंग्रीन को पढ़ा था, चीफ की दावत हमारे पाठ्यक्रम में शामिल है, तो इसको हम इजीली कर सकते थे। अगला प्रश्न है देखिए, स्थापना और तर्क फिर से है, संचारी भावों के उन्मेष द्वारा सहृदय सामाजिक में रस निष्पत्ति होती है और भारत के रससूत्र के भरत के रससूत्र के व्याख्याकारों ने इस तथ्य को अलग-अलग तर्कों से स्पष्ट पुष्ट किया है। तो ये दोनों कथन क्या हैं, ये गलत हैं। ठीक है, तो इसका जो देखिए क्या होगा, विकल्प नंबर दो, ठीक है, सेवेंटी नाइन का, क्लियर है ना। अगला हम देख लेते हैं, शुक्ल के अनुसार खुसरो के विषय में निम्नलिखित कौन सी बातें सही हैं। तो देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल खुसरो के बारे में क्या कहते हैं, इसको भी हमने डिस्कस किया हुआ था। तो यहाँ पर इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर एक, ए, बी और सी। खुसरो का ध्यान बोलचाल की ओर अधिक था और उनका मनोरंजन लक्ष्य था मुख्य। फिर वो खुसरो के समय में जो बोलचाल की स्वाभाविक भाषा जिस घिस घिस कर बहुत कुछ उसी रूप में आ गई थी जिस रूप में खुसरो में मिलती हैं। तो ये तीन चीज़ें आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने खुसरो के बारे में कही हैं, लेकिन आखिरी जो बात है वो नहीं कही है। नेक्स्ट है देखिए, नई कहानी आग्रहों की कहानी है नहीं है, प्रवृत्तियों की हो सकती है और उसका मूल स्रोत है, है ना। उपयुक्त कथन किस लेखक ने नई कहानी के संदर्भ में कहा है? तो ये बात कही थी विकल्प नंबर चार देखिए कमलेश्वर ने। इस प्रश्न को भी थोड़ा सा गहराई से पढ़ने की जरूरत थी, है ना, तो आप ऊपर ऊपर से पढ़ के इसको नहीं कर सकते थे। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। फिर से लोकनाट्य है देखिए, जो लोक रंगमंच है, ये इकाई दो से पूछा गया है हमें कि इसको रखा गया है, मिलान करना था कि कहाँ का है। अगर सांग की बात करें तो देखिए ये है आपका हरियाणा का, जबकि नौटंकी उत्तर प्रदेश का है। ठीक है, उसके बाद माच, ये आपका मध्य प्रदेश मालवा, नाचा किसका है, छत्तीसगढ़ का है। ठीक है, तो विकल्प नंबर एक इसका सही उत्तर होना चाहिए था। नेक्स्ट देखिए, जो बोली वर्ग हैं उनको आपने मिलाना था, तो ये वाला प्रश्न भी हर बार ही पूछा जाता है, इस बार थोड़ा सा मिलान में इसको रख दिया था, कई बार इसको डायरेक्टली ही पूछा जाता है। तो पश्चिमी हिंदी कौन है आपकी, देखिए बुंदेली, पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आती है आपकी बघेली, और बिहारी हिंदी के अंतर्गत मगही और राजस्थानी की मेवाती। ठीक है, तो ये इसका सही मिलान था। नेक्स्ट देखिए, प्रकाशन वर्ष की दृष्टि से कविता संग्रहों का सही क्रम। तो ये अज्ञेय की कविताएं हैं, देखिए फिर से इनको पूछा गया है। तो सबसे पहले देखिए इसमें आना था आपका इत्यालम, ठीक है, 84 का देखिए सबसे पहले होगा आपका इत्यालम, उसके बाद आएगा फिर आ, कितनी नावों में कितनी बार, नदी की बांक, सॉरी पहले मैं सन्नाटा बुनता हूँ और आखिर में नदी की बांक छाया, ठीक है। तो ये इसका क्या होना चाहिए था, सही क्रम होना चाहिए था। इत्यालम 1946, कितनी नावों में कितनी बार उन्नीस सौ सड़सठ, सन्नाटा बुनता हूँ उन्नीस सौ तिहत्तर और नदी की बांक छाया उन्नीस सौ इक्यासी, ये सही क्रम था इसका, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, स्त्री विमर्श पर आधारित उपन्यास कौन से हैं? तो 85 का देखिए जो सही उत्तर था वो था आपका विकल्प नंबर तीन, बी और डी, एक जमीन अपनी और मुझे चांद चाहिए। तो ये दो उपन्यास किस पर हैं, स्त्री विमर्श पर आधारित हैं। नेक्स्ट देखिए 86, अपभ्रंश या प्राकृताभास हिंदी के पद्यों का सबसे पुराना तांत्रिक और योगधर्मी बौद्धों की सांप्रदायिक रचनाओं के भीतर विक्रम की सातवीं शताब्दी के अंतिम चरण में लगता है। यह कथन किस आलोचक का है? तो ये कथन था देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल का, जो हिंदी साहित्य का इतिहास है वहां से इसको लिया गया था। अपभ्रंश जो इनका अपभ्रंश वाला भाग है, प्रकरण है, वहां से। नेक्स्ट देखिए, प्रकाशन वर्ष की दृष्टि से निम्नलिखित नाटकों का सही अनुक्रम क्या है? तो इसमें सही जो अनुक्रम है देखिए वो है आपका विकल्प नंबर एक, C A D B B. बकरी आएगा सबसे पहले, उसके बाद द्रोणाचार्य और फिर आएगा देहांतर और आखिर में होगा आपका भूख आग है। अगला प्रश्न है देखिए, रोटी और संसद कविता में कितने आदमियों का जिक्र किया है धूमिल ने? तो ये तो बहुत सिंपल सा प्रश्न था कि इसमें तीन आदमी है जो जिसका जिक्र किया है। नेक्स्ट देखिए, विश्वविद्यालय परिसर के जीवन पर आधारित उपन्यास है, तो ये है आपके परिशिष्ट और चक्रव्यूह। जबकि अपने अपने चेहरे जो है देखिए ये किसका है, ये प्रभा खेतान का है, ये नारी जीवन की त्रासदी पर लिखा गया है। जबकि धूप छाही रंग ये गिरीश अस्थानी का है, ये युद्ध विषय पर लिखा गया है। हालांकि इसका कोई केंद्रीय समस्या इसमें नहीं है जिससे इसकी कथावस्तु आगे बढ़े, व्यक्तियों का चित्र इसमें प्रस्तुति प्रस्तुत किया गया है, ठीक है। तो आखिरी आज प्रश्न देख लेते हैं हम, निर्मल वर्मा की कहानियों की दुनिया है। तो देखिए इसमें है हताश और आत्मपरक नायकों की, अकेलेपन और अलगाव की। तो ए और बी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा विकल्प नंबर दो। तो ये चीज़ें क्या है निर्मल वर्मा की कहानियों में हैं और चीज़ें इसमें नहीं देखने को मिलती है हमें निर्मल वर्मा की कहानियों में। तो ये थे कुल मिला के 90 प्रश्न। इसके बाद के जो 10 प्रश्न थे वो जो हमारा रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन था वहाँ से लिए गए थे और वो वाले प्रश्न भी उतने ज़्यादा मुश्किल नहीं थे। मैक्सिमम लोगों ने सात से दस तक उसमें ठीक किए हुए हैं। तो एक बार आपने उनको थोड़ा सा समझना था, अगर समझ के करते तो ज़रूर वो अच्छे थे। फिर भी एग्ज़ाम का प्रेशर के चलते हो सकता है बहुत एक कुछ एक विद्यार्थियों के पास समय की कमी थी और इसके चलते सब के सब प्रश्नों को हमने अब देख लिया है कि किस तरीके का प्रश्न था और किस तरीके से पूछे गए थे। ठीक है, तो बहुत सारे प्रश्न ऐसे थे जो टू द पॉइंट पूछे गए थे, कुछ एक प्रश्नों में थोड़ा सा हमें टाइम लगाने की ज़रूरत थी जहां पर हम फंस सकते थे। ओवरऑल ये कहा जा सकता है कि परीक्षा ना तो बहुत सरल थी और ना ही बहुत मुश्किल था, मॉडरेट लेवल का पेपर था और ऐसे में पिछले वर्ष की ही भांति हमारी जो कट ऑफ है वो रहने की संभावना काफ़ी हद तक बढ़ जाती है। तो ये था एक छोटा सा प्रयास दोस्तों एनालिसिस का। अगर आपको लगता है कि कुछ एक गलतियां मुझसे हुई हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। वीडियो कैसा लगा ये भी आप मुझे ज़रूर बताइएगा। फिलहाल आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। शुक्रिया, जय।